पोहे और सूजी का बना ये नाश्ता खाकर पेट भर जाएगा, लेकिन मन नहीं। हेलो दोस्तों, मैं हूँ सुकू और आपका बहुत बहुत स्वागत है suku ki Veg Thali में। तो आज मैं बना रही हूँ पोहे और सूजी से बनी ये नाश्ते को, और ये नाश्ता खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, साथ ही बनाना भी बहुत आसान है। तो चलिए recipe को शुरू करते हैं, देखते हैं इसको मैं किस तरीके से बनाती हूँ। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है ये पोहा। तो मैंने यहाँ पे एक कटोरी पोहा लिया है और ये मीडियम साइज़ का पोहा है, ना पतला है ना ही बहुत मोटा है। तो इस इसी तरीके का पोहा चाहिए हमें। इसमें डालेंगे हम पानी और इसको हम तीन से चार बार अच्छी तरह से धो लेंगे ताकि पोहा जो है ना वो अच्छे से फूल जाए। तो यहाँ पर इसको मैंने तीन बार अच्छे से धो लिया है। अब क्या करेंगे कि एक दूसरे बर्तन में हम लेंगे सूजी। तो जितना हमने पोहा लिया था उतनी ही मैं यहाँ पे सूजी ले रही हूँ और इसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ दही। तो जितना हमने सूजी और पोहा लिया था ना उसकी आधी मैं यहाँ पे दही ले रही हूँ। दही अगर खट्टी है तो थोड़ी कम ले। तो यहाँ पर मैंने दही को डाल दिया है। अब इसको करेंगे मिक्स। तो पहले इसी तरीके से दही के साथ ही इसको मिक्स करेंगे। अगर लगेगा कि इसमें पानी की आवश्यकता है तभी हम इसमें पानी डालेंगे। तो यहाँ पर मुझे थोड़ी सी पानी कम लग रही है क्योंकि सूजी बहुत ही पानी पीता है, तो इसलिए मैं इसमें थोड़ी सी पानी डाल रही हूँ, दो चम्मच के करीब। और इसको फिर से हम मिक्स करेंगे अच्छे से और इसको रख देंगे हम फूलने के लिए साइड में पाँच से सात मिनट। चलिए एक अच्छा सा चटनी बना लेते हैं इसके साथ खाने के लिए। तो यहाँ पे मैं बेसिक सी चटनी बना रही हूँ। इसमें डाल रही हूँ मैं धनिया का पत्ता, उसके बाद एक मिर्च ली हूँ। मिर्च आप एक या दो जितना मर्जी ले सकते हैं। इसके बाद हम इसमें टमाटर डालेंगे। तो इस तरीके से थोड़े से मोटे टुकड़ों में मैंने टमाटर को काट करके डाल दिया। अब क्या करेंगे कि इसमें हम डालेंगे तीन से चार कली लहसुन की और साथ ही में इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नींबू का रस। तो इस तरीके से मैंने इसमें नींबू का रस भी डाल दिया। अब इसमें डालेंगे बादाम, थोड़ा सा बादाम डालेंगे हम और इसके बाद हम इसमें डालेंगे नमक। तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें और इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा डाल देंगे पानी, दो से तीन चम्मच, और फिर इसको पीस करके हम चटनी तैयार कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पर ये जो पोहा है ना वो अच्छे से फूल चुका है। तो इसको हम क्या करेंगे कि इसको खूब अच्छी तरह से हाथों से इस तरीके से मस लेंगे। बिल्कुल हमें इसको एक जैसे आटा लगाते हैं उसी तरीके से हमें इसको कर देना है। इस तरीके से हाथों से अच्छे से हमें इसे मसल लेना है, पानी नहीं डालना है, नहीं तो बाद में इसको हैंडल करना मुश्किल हो जाएगा जब हम नाश्ता बनाएंगे। तो यहाँ पर इसको मैंने एकदम डो की तरह तैयार कर लिया और यहाँ पर ये देखिए सूजी भी अच्छे से फूल चुकी है। तो इसको भी थोड़ा मिक्स कर लेते हैं इस तरीके से।
तो यहाँ पर देखिए सूजी मिक्स हो चुकी है। अब क्या करेंगे कि इसमें डालेंगे हम नमक। तो नमक इसमें स्वाद के अनुसार डालें, पहले थोड़ा ही डालें, बाद में भी हम इसमें थोड़ा नमक डालेंगे ऊपर से। तो यहाँ पर नमक हमने डाल दिया है। अब इसमें डालेंगे हम इनो या फिर थोड़ा सा आप इसमें बेकिंग सोडा डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आधे चम्मच इनो डाल रही हूँ, इससे हमारा जो ये नाश्ता है बहुत ही फुला फुला सा बनेगा। और फिर हम इसमें क्या करेंगे कि जो हमारा पोहे का जो हमने मिक्स करके रखा था ना, उसको इसमें डालेंगे और दोनों को ही अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, बिल्कुल आटे की तरह। तो इस तरीके से इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है मैंने। अब क्या करेंगे कि हाथों पे थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे और इस तरीके से इसको राउंड राउंड गोल गोल लड्डू की तरह बनाएंगे और बीच में इसको एक होल बना देंगे उंगली की सहायता से। तो इस तरीके से मैंने इसको बना लिया है। अब एक जाली नुमा जो प्लेट होता है ना, उस पर ऑयल लगा करके और इसको हम रख देंगे इस तरीके से, ताकि हम इसको अच्छे से स्टीम कर पाए। अगर आपके पास ये जाली वाला थाली नहीं है तो आप इडली का जो स्टीमर आता है ना, उसमें भी आप स्टीम कर सकते हैं। और देखिए अगर हाथों से बनाने में दिक्कत हो रहा है ना, इस तरीके से जो चाकू का पीछे का हिस्सा होता है ना, उससे इस तरीके से बनाएंगे तो बड़ी आसानी से बन जाएगा। मैंने इसी तरीके से सारे बना करके तैयार कर लिए हैं। बहुत आसान है बनाना। तो अगर डो हार्ड है तब अच्छे से बन जाएगा, अगर थोड़ा सा भी ये गीला हुआ ना तो बनाने में दिक्कत होती है। तो इस तरीके से देखिए बहुत आसानी से ये बन जा रहा है। तो इसी तरीके से हम सारा नाश्ता बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे सब हमने सब बना लिया है। अब चलिए इसको स्टीम करते हैं। तो स्टीम करने के लिए यहाँ पे पहले से ही मैंने एक पतीले में पानी को गर्म करने के लिए चढ़ा दिया है। अब ये जो हमारा थाली है ना, उसको हम इसके ऊपर रख देंगे और ढक करके इसको 10 से 12 मिनट आराम से पकने देंगे। तो यहाँ पर ये पक चुका है और इसको मैंने ठंडा कर लिया है। ये देखिए कितना शानदार दिख रहा है ना, बहुत ही स्पंजी सा फुला फुला सा ये बन के तैयार हुआ है। आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है recipe की तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा। और देखिए यहाँ पर हमारा नाश्ता बहुत अच्छे से बन चुका है। इसको हम फ्राई कर लेते हैं। आप चाहे तो इसको इसी तरीके से खा सकते हैं इडली की तरह, लेकिन थोड़ा फ्राई कर लेंगे तो और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो इसको फ्राई करने के लिए यहाँ पे मैंने तेल को गर्म कर लिया है। इसके बाद हम इसमें जीरा डालेंगे, साथ ही हम इसमें राई डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने आधे चम्मच जीरा और आधा चम्मच राई डाला है। एक चम्मच मैं इसमें तिल डाल रही हूँ। ये खाने में भी अच्छा लगता है और देखने में भी अच्छा लगता है। थोड़े से हमने इसमें करी पत्ते को डाला है। इसके बाद इसको मिक्स करेंगे और जो हमने नाश्ता बनाया है उसको इसमें डाल देंगे। तो इस तरीके से इसको फ्राई कर लेंगे ना तो ये और भी ज़्यादा खाने में अच्छा लगेगा। तो इसको मैं इस तरीके से इसको फ्राई कर ले रही हूँ, थोड़ा सा मिक्स कर ले रही हूँ। और फिर मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती ऊपर से और फिर से हम इसको मिक्स कर लेंगे। तो इस तरीके से हमारा नाश्ता बन के तैयार हो गया। ऊपर से थोड़ी सी नमक डाल देंगे और मिक्स कर लेंगे और नाश्ता हमारा बन के तैयार हो गया है।
चलिए इसको अब हम सर्व कर लेते हैं। तो आपको मेरी ये recipe कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और लीजिए हमारा नाश्ता बन के तैयार हो गया है खाने के लिए। तो चलिए फिर मिलती हूँ एक नई recipe के साथ। तब तक आप मेरे पेज को फॉलो कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलती हूँ अगली recipe के साथ, तब तक के लिए नाश्ते का मज़ा लीजिए। धन्यवाद।